हाँ जी, सभी बच्चों को नमः संस्कृताय। जैसा कि आपको पता है कि हम लोग संस्कृत में कारक पढ़ रहे थे और कारक में हम लोगों ने कर्म कारक द्वितीय व्यक्ति के कुछ सूत्र पढ़ लिए थे और उसी को आगे बढ़ाते हुए उसके अगले सूत्रों को पढ़ते हैं। तो आइए देखते हैं, सभी लोग आ जाइए। सभी का निक कैरियर एजुकेशन में बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसा कि आपको पता है हम लोग संस्कृत में कारक पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, तो देखते हैं कि जैसा कि हमने कारक में कौन सा प्रत्यय होता है, क्रा प्लस णबुल, ठीक है, णबुल प्रत्यय होता है। और इसमें जो कर्ता कारक के सूत्र हैं वो सभी पढ़ लिए थे और कर्म कारक के सूत्र भी कुछ पढ़ लिए थे, जैसे कर्तु रिप्त सित्तम कर्मम कर्मणि द्वितीया अकथितम चा अविता परिता समया निक्सा हा प्रतियोगे अपि, और आपका एक सूत्र था अधिसिंह स्थासाम कर्मम। इतने सूत्र हम लोगों ने पढ़ लिए थे और उसी के आगे सूत्रों को बढ़ाते हुए अगला सूत्र लिखते हैं द्वितीय व्यक्ति का। किस विभक्ति का? द्वितीय विभक्ति का। एक बार लिख दे रहे कि कर्म कारक के सूत्र हैं ये। किस कारक के सूत्र हैं? कर्म कारक के। और आपको पता है कि कर्म कारक में द्वितीय विभक्ति होती है, कर्म कारक में द्वितीय विभक्ति होती है और इसका चिन्ह होता है को, ठीक है। तो जैसा कि कुछ सूत्र इसके पढ़ लिए थे तो उसी के आगे अगले सूत्र पढ़ते हैं। अगला सूत्र है आपका, अगला सूत्र है, सूत्र है उपान्वय, उपान्वय ध्यांग, उपान्वय ध्यांग वस, ठीक है। सूत्र क्या है? उपान्वय ध्यांग वस। तो ये सूत्र है और ये सूत्र से आपका कर्म कारक होता है। कैसे होता है, क्यों होता है, या फिर इसका जो नियम है वो क्या नियम है, आगे देखते हैं। तो आपको पता है कि यहाँ पे आपका सूत्र है उपान्वय ध्यांग वस, ठीक। तो सबसे पहला तो आपसे इसमें पूछे जाता है कि इस सूत्र में कितने हमारे उपसर्ग हैं, ठीक। इस सूत्र में कितने उपसर्ग हैं, तो यहाँ पे कितने उपसर्ग आपको दिख रहे हैं? यहाँ पे एक आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले उप उपसर्ग है, ठीक। यहाँ पे क्या उपसर्ग है? सबसे पहले यहाँ पे उप उपसर्ग है, ठीक है। अगला यहाँ पे अगर इसका आ ले लें और आपको पता है ऊ का हुआ बनता है, ये संधि के नियम है। तो यहाँ दूसरा उपसर्ग है अनु, क्या उपसर्ग है? अनु उपसर्ग है, ठीक। अगला आप देखेंगे इसका आ ले लें और ई का या आगे बनता है तो धा पे ई की मात्रा लग जाएगी, ये भी संधि के माध्यम से होता है। अगला उपसर्ग है अधि, ठीक है, अधि, ये यहाँ पे है इतना अनु और इतना है आपका अधि, और यहाँ आप देख पा रहे हैं जो आपका उपसर्ग है वो है आंग। क्या है? आंग। तो पहला क्वेश्चन यही होता है कि इस सूत्र में कितने उपसर्ग हैं, इस सूत्र में कितने उपसर्ग हैं। तो आपका सही आंसर होगा चार। कितने उपसर्ग हैं? चार आपको दिखाई दे रहे हैं। ये कह रहे हैं कि ये चार उपसर्ग यदि वस धातु से पहले आए, किस धातु से? ये चार उपसर्ग, सभी उपसर्ग वस धातु से पहले आए तो इसी सूत्र से कर्मकारक द्वितीय विभक्ति होती है। ठीक है, यहाँ आपको क्या समझना है कि कब द्वितीय विभक्ति कर्मकारक होता है। आपको परिभाषा लिखने में कोई इतनी आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ देख रहे हैं हम लोग कि यहाँ पे आपके चार उपसर्ग हैं। यदि चार उपसर्ग वस धातु से पहले आते हैं, कहीं आपको मिलते हैं, तो ऐसी स्थिति में उपान्न ध्यांग वस सूत्र से कर्मकारक द्वितीय विभक्ति होती है। ठीक, साधारण से आपको समझ में आ गया होगा। अब हम लोग एग्जाम्पल से समझते, अर्थात उदाहरण से समझते हैं। तो देखते हैं, जैसा कि यहाँ चार उपसर्ग हैं और इन्होंने कहा कि ये चार उपसर्ग वस धातु से पहले आ जाएं। ठीक है, तो यहाँ जैसे एक हम वाक्य लिखते हैं कि कि आदमी घर में रहता है, उसका हिंदी है आदमी घर में रहता है। ठीक, तो आदमी को संस्कृत में नरहा कहते हैं, नरहा घर में रहता है, तो यहाँ पे घर को गृह कहते हैं, हम द्वितीय व्यक्ति लगा रहे हैं अभी, ग्रहम, और हमने लगा दिया उप उपसर्ग और लिख दिया उपवसति। ठीक है, उपवसति। तो आपने क्या देखना है यहाँ पे कि बस धातु से पहले यदि उप उपसर्ग लगा है तो ये जो ग्रहम है ये कर्म कारक होगा, द्वितीय विभक्ति होगी। ठीक है, इतना समझना था। आगे देखते हैं, अगला वाक्य को इसी को रखते हैं। जैसे हम लिख दें कि व्यक्ति घर में रहता है, वही इसका अर्थ नहीं बदलेगा। ठीक है, ग्रहम यहाँ हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा अनुवसति, अनुवसति। ठीक है, क्या हो जाएगा? अनुवसति। ठीक, आगे देखते हैं।
यहाँ ये इसलिए मैंने बनाया, आप देख पा रहे हैं कि यदि इसके बाद कोई भी स्वर होता है तो माँ बना के हलंत लगाया जाता है, यदि उसके बाद कोई व्यंजन होता है तो आपका एक अनुस्वार के रूप में बनाया जाता है, ऐसा नियम होता संस्कृत में। तो आपने ये अनु लिख दिया और बस धातु से पहले अनु लिखकर अनुवशति बना दिया। आगे देखते इसी वाक्य को रहने देते, नरहा ग्रहम, नरहा ग्रहम अधिवशति, अधिवशति, ठीक है, नरहा ग्रहम अधिवशति, इसको लिख दो नरहा ग्रहम, ग्रहम। यहाँ पे क्या होता, इसका हलंत्यम से लोप हो जाता, सिर्फ आ ही शेष बचता है, आवशति, ठीक है, आवशति। तो यहाँ पे आपने देखा कि सभी उपसर्ग मैंने बस धातु से पहले लगा दिए हैं, ठीक। अब आप सोच रहे होंगे कि इन सभी का अर्थ क्या अलग-अलग होता है? जी नहीं, इन सभी का अर्थ एक ही है। चाहे आप नराग्रहम उपवसति कहें या नराग्रहम अनुवसति कहें या नराग्रहम अधिवसति कहें या नराग्रहम आवसति कहें, सभी का मतलब है कि व्यक्ति घर में रहता है, ठीक है। तो आपने देखा इसके उपसर्ग बदलने से कोई अर्थ नहीं बदलता है, उपसर्ग बदलने से कोई अर्थ नहीं बदलता। यहाँ पे सभी का एक एक सिंगल सिंगल उपसर्ग प्रयोग होगा और बस धातु के साथ होगा। तो अगर ऐसा हुआ है, ये उपसर्ग प्रयोग हुए हैं, तो इससे पहले वाला शब्द कर्मकारक द्वितीय विभक्ति का होगा और ऐसे पूरे वाक्य में कर्मकारक द्वितीय विभक्ति होती है, ठीक है। अब यहाँ आप ये देखेंगे, नोट करके लिखेंगे इसमें कि इसमें आपको ध्यान क्या देना है। यहाँ आप नोट करके लिखेंगे, मतलब ये इसको ध्यान देने बात, बात ये है कि यदि यहाँ ये उपसर्ग ना लगे हों, यदि उपसर्ग ना लगे हों, अर्थ तब भी यही रहेगा। जैसे वाक्य लिखते हैं नरः गृहे वसति, ठीक है, इसका भी मतलब यह है कि व्यक्ति घर में रहता है, व्यक्ति घर में रहता है, और इन सब का भी मतलब यही है। तो फिर अंतर क्या है? अंतर ये है, यहाँ उपसर्ग होने की वजह से, ये फिक्स उपसर्ग हैं, इनके होने की वजह से घर में द्वितीय विभक्ति हो गई, जबकि यहाँ कोई उपसर्ग नहीं है, इसलिए घर में सप्तमी विभक्ति हुई। क्यों? क्योंकि घर में रहता है और मैं पेपर किसका चिन्ह होता है? ये सप्तमी का चिन्ह होता है, ठीक है। तो अगर आपसे कहा जाए कि जब भी कोई उपसर्ग ना मिले तो घर में सप्तमी विभक्ति होगी, या इससे पहले जो शब्द होगा उसमें सप्तमी विभक्ति होगी, और यदि ये उपसर्ग होंगे तो इसमें द्वितीय विभक्ति होगी, ठीक है। यदि आपसे पूछ लिया जाए कि ये जो वाक्य लिखे हैं ऊपर, इसमें कौन सी विभक्ति है और इसमें कौन सी विभक्ति है, ठीक है। विभक्ति किस प्रकार की, शुरुआत में जब हमने कारक शुरू किया था तो हमने बताया था विभक्ति दो प्रकार की होती है, एक कारक विभक्ति, एक उपपद विभक्ति। यहाँ पे कारक चिन्ह के अनुसार काम हो रहा है तो इसमें आपकी कारक विभक्ति हो जाएगी। क्या हो जाएगी? कारक विभक्ति हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ आपका चिन्ह के अनुसार कार्य नहीं हो रहा है तो इन सभी वाक्यों में उपपद विभक्ति है। कौन सी विभक्ति है? उपपद विभक्ति है। और ऐसा आपको हमने बताया था कि उपपद विभक्ति से कारक विभक्ति अधिक बलवान होती है, बलवती होती है, ठीक है, शक्तिशाली अर्थात अधिक प्रयोग किया जाता है। तो इस तरह से आपने इस सूत्र को समझा, जाना कि कब हमारा कर्मकारक द्वितीय विभक्ति होगा और कब नहीं होगा। आगे अगला सूत्र पढ़ते हैं। अगला सूत्र है आपका कर्म कारक का अगला सूत्र है अभि, सूत्र है अभि नी विस, अभिनिविस, ठीक है, ये सूत्र है अभिनिविस। तो जैसे उस सूत्र में कुछ उसकी व्याख्या थी, ऐसे ही इस सूत्र की भी व्याख्या है, ठीक है, समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ देखते हैं, यहाँ ये कह रहे हैं कि यहाँ पे आपके दो उपसर्ग हैं, एक अभि है, दूसरा ने है, ठीक है। कितने उपसर्ग हैं? दो उपसर्ग हैं, एक अभि है और दूसरा नी है, जैसा कि दोनों अलग-अलग साफ-साफ दिखाई दे पा रहे हैं। तो कहते हैं कि जब अभि और नी उपसर्ग विस धातु से पहले आए, ठीक, आप लिख लेंगे इसको, क्या लिख लेंगे इसको, एक परिभाषा के रूप में लिख लेंगे। यदि आपको याद नहीं रहता तो आप लिख सकते हैं कि यदि अभि नी उपसर्ग विस धातु से पहले आए तो अभिनिविस सूत्र से कर्मकारक द्वितीय विभक्ति होती है, ठीक है। फिर से बोल देते हैं, यदि अभिनी उपसर्ग विस धातु से पहले आए, यदि अभिनी उपसर्ग विस धातु से पहले आए तो अभिनिविस सूत्र से कर्म कारक द्वितीय विभक्ति होती है, ठीक। तो इतना समझ में आ गया होगा आपको।
आगे देखते हैं, आगे क्या होता है कि ये अलग अलग आते हैं या एक साथ आते हैं, इनकी भी एक विशेषता। जैसा कि इससे पहले देखे थे सभी उपसर्ग धातु में अलग अलग प्रयोग हो रहे थे, सिर्फ एक एक प्रयोग हो रहे थे। यहाँ क्या विशेषता है इसकी, यहाँ दोनों उपसर्ग एक साथ ही आएंगे, दोनों उपसर्ग एक साथ ही आएंगे। जैसा कि हम हिंदी में बोल रहे हैं, फिर उसको संस्कृत में अनुवाद करके लिखेंगे, संत सन्मार्ग पर चलते हैं, ठीक, संत सन्मार्ग पर चलते हैं। तो देखते हैं कैसे लिखते संस्कृत में, संतः सन्मार्गम, सन्मार्गम, संतः सन्मार्गम। आगे देखते हैं, दोनों उपसर्ग लगते हैं, अभि नी विस धातु विस्ते, ठीक, अभिनी विस्ते, इसका मतलब है संत सन्मार्ग पर चलते हैं। यहाँ आप देख रहे हैं कि पर चिन्ह निकल रहा, लेकिन विभक्ति द्वितीया और कारक कर्म हो रहा है। तो क्यों हो रहा है? क्योंकि विस धातु से पहले अभि और नी उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, इसलिए ऐसा हो रहा है। तो ये सूत्र आपका बहुत सरल था। तो जब भी कहीं भी विस धातु से पहले अभि और नी उपसर्ग एक साथ मिले तो उसमें उससे पहले वाला शब्द कर्म कारक द्वितीय व्यक्ति का होगा और पूरे वाक्य में भी कर्म कारक द्वितीय व्यक्ति होती है, ठीक है। तो ऐसा आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं अगला सूत्र, एक मिनट के लिए रुकते हैं, ब्रेक लेते। आते हैं पुनः। अगला सूत्र है, समझ में आ रहा है, ठीक है। अगला सूत्र है, सूत्र है कालाध्व, कालाध्व नो रत्य संयोगे, ठीक। सूत्र है कालाध्य, कालाध्व नो रत्य संयोगे। सूत्र आप देख पा रहे हैं कि कालाध्व नो रत्य संयोगे सूत्र है। तो ये सूत्र क्या कहता है, ये सूत्र कहता है, यहाँ पे दो शब्द हैं, पहला शब्द है काल, पहला शब्द है काल, ठीक है, और दूसरा शब्द है, इससे आ लेंगे और ये बन गया शब्द अध्वय। क्या बन गया? अध्वय। तो यहाँ दो शब्द हैं, पहला काल, दूसरा अध्व। ये सूत्र कहता है जब भी किसी वाक्य में काल का मतलब होता समय, समय बताने का प्रोसेस हो, अर्थात समय बताया जाए तो भी द्वितीय व्यक्ति कर्म कारक होता है, ठीक है। और उद अध्वय का मतलब होता है, आप इसका अर्थ लिखेंगे, कभी कभी पूछ लिया जाता, काल का अर्थ समय और अध्व का अर्थ होता है दूरी, ठीक है। तो अर्थात एक सरल भाषा में समय और दूरी बताने वाले वाक्यों में इस सूत्र से द्वितीय विभक्ति और कर्म कारक होगा, ठीक। सरल भाषा में समय और दूरी बताने वाले वाक्यों में कालाध्व नोरत्य संयोगे सूत्र से कर्म कारक द्वितीय विभक्ति होता है। आप इसको लिख लेंगे परिभाषा के रूप में। तो कैसे होता है, जैसे कि आप उदाहरण में समझेंगे अनुवाद करके। मैं यहाँ बोलती हूँ कि एक वाक्य है, राम चौदह वर्ष तक वन में रहे, राम चौदह वर्ष तक वन में रहे, ठीक। तो चौदह वर्ष यहाँ क्या है? चौदह वर्ष यहाँ पे समय है। जब भी कोई एक समय निर्धारित किया जाए तो उसमें आपका द्वितीय व्यक्ति हो जाएगी। तो रामः, इसको अनुवाद कैसे करेंगे? रामः चौदह की संस्कृत चतुर्दश, चतुर्दश और वर्ष बहुवचन में है, इसलिए वर्षाणी क्या हो जाएगा? चतुर्दश वर्षाणी कहाँ रहे? वन में रहे। यदि ये समय ना होता तो वन में अर्थात क्या हो जाता? सप्तमी हो जाता। लेकिन यहाँ चौदह वर्ष समय होने के कारण आपका क्या हो गया? आपका हो गया द्वितीय विभक्ति, ठीक है। रहे आवशत, आवशत रहे थे, यहाँ क्या हो गया? यहाँ लकार लंग प्रयोग हुई क्योंकि रहे थे, था थी थे भूतकाल होता है और भूतकाल के लिए लंग लकार का प्रयोग किया जाता है। तो आपको समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं, जब भी कोई दूरी वाला वाक्य हो, क्या हो? दूरी वाला वाक्य हो, तब भी यही होता है। जैसे कि वाक्य है, वाक्य है कि नदी कोस भर टेढ़ी है, नदी कोस भर टेढ़ी है। तो जो कोस है वो क्या है? कोस एक दूरी का मापक है। तो जैसे कोस दूरी का मापक है तो आपने समझ लिया कि ये दूरी बता रही है, तो फिर इसी सूत्र से आपकी द्वितीय विभक्ति हो जाएगी। तो फिर क्या लिखेंगे? नदी, ठीक है, कोस भर टेढ़ी है, क्रोसम का मतलब कोस भर और टेढ़ी का मतलब होता है कुटिल, नदी है स्त्रीलिंग इसलिए कुटिला लिख दिया, ठीक है। तो नदी क्रोशम कुटिला, या कोई भी कुटिल करके टेढ़े मेढ़े करके सो शब्द हैं, या फिर क्रोस, एक कोस दो कोस ऐसे कुछ शब्द लिखे हों, समय लिखा हो, दस सप्ताह, चार सप्ताह, चार साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस दिन, तीस दिन, ऐसा कुछ हो तो कालाद्वय नोरत्य संयोगे से कर्म कारक द्वितीय विभक्ति होता है। यहाँ आपके ये वाले और ये और इससे पहले सूत्र कंप्लीट हो गए हैं। तो आगे देखते हैं अगला कौर और कौन कौन कर्म कारक में नियम होते हैं, ठीक है। तो यहाँ आप अगर चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लिया करें और आगे हम लोग आगे बढ़ते रहेंगे, ठीक है। तो आगे बढ़ जाते हैं और देखते हैं कि अगला इसमें क्या नियम है। अगला है आपका, यहाँ आप देख पा रहे हैं, ठीक है, अगला सूत्र है क्रिया विशेषणे। सूत्र है क्रिया विशेषणे, क्रिया विशेषणे द्वितीया, द्वितीया, ठीक। सूत्र क्या है? क्रिया विशेषणे द्वितीया। तो ये सूत्र कहता है कि यदि कोई शब्द क्रिया की विशेषता बताता है, क्रिया विशेषण क्या होता है? जो क्रिया की विशेषता बताए, तो जो भी शब्द क्रिया की विशेषता बताएंगे वो सब में द्वितीय विभक्ति हो, होगी और द्वितीय विभक्ति होगी तो कर्मकारक होगा, ऐसा आपको पता है। उदाहरण से समझते हैं, जैसे हम कहें राम मधुर गाता है, राम मधुर गाता है, ठीक है, राम मधुर गाता है। यहाँ पे आप देख रहे गाना अर्थात गाता क्या है? गाता एक क्रिया है और क्रिया की विशेषता बताने वाला शब्द क्रिया विशेषण होता है। तो कैसे बनेगा? रामः मधुर का द्वितीया हो जाएगा मधुरम, ठीक है, और गायती, ऐसे अनुवाद हो जाते हैं। तो इस तरह से अनुवाद भी सीख जाते हैं और कारक के नियम भी सीख जाते हैं, ठीक। तो ये बहुत सरल सूत्र था, आपको समझ में आ गया होगा। अगला और देखते हैं, कुछ शब्द होते हैं जिनमें सूत्र ना होके केवल शब्द दे दिया जाता, आपसे पूछ लिया जाता है कि कौन सी विभक्ति या फिर कौन सा कारक हो सकता है। तो ऐसे भी देख रहे थे शब्दों को। अरे भगवान, तो देखते हैं, पहला शब्द है उभयता। उभयता, यदि कहीं उभयता लिखा मिलता है और आपसे पूछा जाता है कि इसमें कौन सी विभक्ति या फिर कौन सा कारक होता है, तो आप बताएंगे कि उभयता में कर्म कारक और द्वितीय विभक्ति होती है। ठीक, अगला लिखा हो सर्वतः, क्या लिखा हो? सर्वतः। ठीक, आगे उपरि, उपरि या फिर अधा, या क्या लिखा हो? अधो अधा, अधो अधा, ठीक है, अधो अधा या शब्द लिखा हो, या लिखा हो, हम सोच रहे हैं यहाँ पे इसके वाक्य लिख दें, आगे बताते हैं। या लिखा हो अध्यधि, अध्ययधि, या क्या लिखा हो? अध्ययधि, अध्ययधि। ठीक, तो ये बाद में लिखते, इतने ही अभी यहाँ रहने देते। तो इतने शब्द अभी देख लो, फिर इसके बाद देखते हैं। जैसे कि यहाँ आपको पांच शब्द दिखाई दे रहे हैं, तो इन पांचों शब्द में कर्मकारक द्वितीय विभक्ति होती है। सरल बात। ठीक, इसका प्रयोग कहाँ करते हैं? जब वाक्य में कहीं दोनों ओर लिखा हो। क्या लिखा हो? इससे पहले दोनों ओर की संस्कृत बता चुके हैं, लेकिन अगेन ये है कि अगर दूसरा भी कोई शब्द उभयता लिखा है तो इसका भी मतलब यही होता है। सर्वता का मतलब चारों ओर होता है। क्या होता है? चारों ओर होता है। और इससे पहले परिता बताया था जो सूत्र में था, उसका भी मतलब चारों ओर होता है। इसका मतलब ऊपर होता है। अधा का मतलब नीचे होता है, ठीक है, और अधो अधा का मतलब बहुत नीचे, अर्थात पाताल लोक में। ठीक, पाताल लोक में। तो यहाँ आपने अर्थ जाने। अब इसका हम वाक्य प्रयोग जानते हैं। जैसे लिखा हो, विद्यालय के दोनों ओर, विद्यालय के दोनों ओर वृक्ष हैं, विद्यालय के दोनों ओर वृक्ष हैं। ठीक, तो विद्यालयम द्वितीय विभक्ति, और हम शब्द यूज करेंगे उभयतः, विद्यालयम उभयतः वृक्ष हैं, बहुत से वृक्ष हैं, वृक्षा सन्ति। ठीक, विद्यालयम उभयतः वृक्षा सन्ति। ठीक है, तो अगला देखते हैं। जैसे लिखा हो, घर के चारों ओर, घर के चारों ओर, घर के चारों ओर घर के चारों ओर जल है, ठीक है, घर के चारों ओर जल है। तो ग्रहम, ग्रहम सर्वतः चारों ओर, सर्वतः जलम, जलम अस्ति, ठीक है, ग्रहम सर्वतः जलम अस्ति। अगला देखेंगे ऊपर, जैसे हम कहें बच्चा, बच्चा पेड़ के, मतलब कि ऊपर में क्या बोलेंगे, एक तरह का वाक्य कोई सा भी, जैसे आपको ऊपर से समझ में आए कि ये बालक छत के ऊपर है, ठीक, इस तरह से। तो जब आपने देखा काकी के चिन्ह निकला, लेकिन यहाँ क्या होगा, ऊपर में आपका ऊपर की वजह से तो आपका हो जाएगा यहाँ कर्म कारक, ठीक। तो जैसे कहें बच्चा घर के ऊपर है, ठीक, एक सरल सी भाषा में, तो बालहा, बालहा घर के ऊपर है, ग्रहम उपरी अस्ति, ठीक। अब यहाँ घर के की वजह से षष्ठी व्यक्ति नहीं लगी, ऊपर की वजह से द्वितीय व्यक्ति लग गई है, ठीक है। नीचे बालक, बालक पेड़ के नीचे है, बालहा, बालहा वृक्षम, वृक्षम अधा, बालहा वृक्षम अधा, ठीक। तो इस तरह से अधो अधा पाताल लोक में, अर्थात बहुत नीचे की बात हो रही हो तो आप समझ पा रहे हैं, इस तरह का वाक्य लिखा हो तो आपका द्वितीय व्यक्ति और कर्म कारक होता है। तो इतना आप समझ पा रहे हैं। इसके आगे और वाक्य शब्दों को देखते हैं अपने, कुछ शब्द और हैं, अगले देखते हैं। अगला शब्द है, जैसे कि लिखा हो कहीं बिना, या लिखा हो नाना, या लिखा हो अंतरा, ठीक है, या लिखा हो अंतरेण। इन शब्दों में भी कर्मकारक द्वितीय विभक्ति होती है। तो यहाँ बिना का मतलब किसी के बिना, नाना का मतलब यहाँ, नाना का मतलब यहाँ अनेक से है, नाना प्रकार, ठीक है। अंतरा का कोई चीज की अंतर, अंतरेण, इस तरह से। तो कोई भी इस तरह के शब्दों से बने वाक्य होंगे, उन सभी में हमारा कर्म कारक और द्वितीय विभक्ति होती है, ठीक। तो यहाँ आपने कर्म कारक के जितने भी सूत्र थे या फिर जितने भी शब्द थे जो superTET में आ सकते थे वो सभी मैंने यहाँ पे आपको डिस्कस किए हैं। तो दे, इससे कि यहाँ पे आपका कर्म कारक पूरा हो चुका है। अब हम लोग अगला कारक पढ़ते हैं। तो आगे देखते हैं कि अगला कारक कौन सा है। कर्ता कारक पढ़ लिया, कर्म कारक पढ़ लिया, ठीक है, और कारक के बारे में पढ़ लिया। तो यहाँ हम लोगों के दो कारक पूरे हो चुके हैं, कर्ता और कर्म। और आपको पता है कि संस्कृत में कितने कारक होते हैं। संस्कृत में कितने कारक होते हैं? संस्कृत में छह कारक होते हैं, जबकि हिंदी में आठ कारक होते हैं। तो देखते हैं अगला कारक कौन सा है। अगला कारक है करण कारक। कौन सा कारक है? करण कारक, ठीक है। और ये इसका नंबर है तीसरा। कौन सा कारक है ये? तीसरा, ठीक, करण कारक। आपको पता है कि करण कारक में कौन सी विभक्ति होती है? करण कारक में तृतीया विभक्ति होती है। कौन सी विभक्ति होती है? तृतीया विभक्ति होती है, ठीक है। आपसे कहा जाए करण कारक का चिन्ह क्या होता है, तो आप बताएंगे इसका चिन्ह से द्वारा होता है, से द्वारा होता है, ठीक। तो जैसा कि से एक चिन्ह में और आता है, लेकिन यहाँ से के साथ हमेशा द्वारा लगा रहेगा, तो इसका चिन्ह क्या होगा? से द्वारा। तो इसका पहला सूत्र देखते हैं। पहला इसका सूत्र है, सूत्र है साधकतम, साधकतम, साधकतम करणम। सूत्र क्या है पहला? साधकतम करणम, ठीक। तो ये सूत्र है साधकतम करणम। तो ये क्या कहता है सूत्र? सूत्र ये कहता है, अगर बात इस सूत्र के व्याख्या की करें, करें तो हम साधारण भाषा में ये कहेंगे कि हम कहेंगे कि जो क्रिया होती है, क्रिया की सिद्धि में, क्या कहेंगे? क्रिया की सिद्धि में जिसकी सबसे अधिक सहायता ली जाए, अर्थात कार्य करने में जो सबसे अधिक सहायता प्रदान करे उसे करण कारक होता है और तृतीय व्यक्ति और साधक कहेंगे। क्या कहेंगे? साधक। अर्थात हमारे कार्य में हमें जो साधन प्रयोग करने पड़ते हैं, जिन साधनों का हम प्रयोग करते हैं, वो सभी साधकतम करणम से करण कारक तृतीय विभक्ति में होते हैं, ठीक। अगर आप इसकी परिभाषा लिखना चाहें तो एक बार सही से बोल रही हूं, आप लिख लें कि क्रिया की सिद्धि में, क्रिया की सिद्धि में जिसकी सबसे अधिक सहायता लेनी पड़े, क्रिया की सिद्धि में जिसकी सबसे अधिक सहायता लेनी पड़े उसमें करण कारक तृतीय विभक्ति होती है। ठीक है, उसमें करण कारक तृतीय विभक्ति होती है। जैसे कि उदाहरण से समझते हैं। उदाहरण में जैसे कहें, लड़का हाथ से पत्र लिखता है, लड़का हाथ से पत्र लिखता है, तो यहाँ सबसे अधिक सहायता किसकी ले रहा है? हाथ की। ठीक है, जिसकी सबसे अधिक सहायता लेगा, सहायता लेगा उसमें करण कारक हो जाएगा। तो जैसे कि बालकः, बालकः बालक हाथ से लिख रहा, हाथ की सहायता ले रहा है, हस्तेन क्या लिख रहा है? पत्र लिख रहा है, पत्रम लिखती। ठीक, तो इस तरह के कोई भी वाक्य होंगे, कोई भी वाक्य होंगे वो सब साधकतम करणम से तृतीय व्यक्ति और करण कारक के हो जाएंगे। ठीक, तो आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। जैसे कहें, एक दूसरा वाक्य और लिख दें, <clears throat> अध्यापक, अध्यापक कलम से लिखता है, अध्यापक कलम से लिखता है। ठीक, तो यहाँ लिखने का काम कौन किससे कर रहा है? कलम से। तो हमारा साधन है, सबसे अधिक जो सहायता प्रदान कर रहा है वो क्या कर रहा है? कलम। ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा कलमेन, तृतीय व्यक्ति लगेगी, कलमेन लिखती। ठीक है, इस तरह से तो कोई भी वाक्य होगा जिसकी सहायता ली जाएगी उसमें करण कारक तृतीय व्यक्ति होगी साधकतम करणम सूत्र से। तो पहला सूत्र आपको समझ में आ गया होगा, बहुत सरल सूत्र है। तो इसका अगला सूत्र लिखते हैं, अगला सूत्र लिखते हैं ये नांग, ये नांग विकारः। सूत्र है ये नांग विकारः। आपका बहुत महत्वपूर्ण सूत्र है, बहुत पूछा जाता ये सूत्र में कौन सा वाक्य आता है या फिर ये सूत्र किस विभक्ति का है, इस सूत्र से क्या होता है, इस तरह के आपके प्रश्न टेट superTET में पूछे जाते हैं। तो यहाँ देखते हैं, इन्होंने कहा है, इन्होंने क्या कहा, येन माने जिस, एन का मतलब क्या होता है, जिस अंग में विकार माने कमी, जिस अंग में कोई कमी बताई जाए तो ये नांग विकारा तृतीय व्यक्ति करण कारक करता है। ठीक, आप चाहें तो लिख लें, जिस अंग में कोई विकार, कोष्टक में लिख लेंगे कमी, जिस अंग में कोई विकार कमी बताई जाए उसमें करण कारक तृतीय विभक्ति होते हैं। ठीक है, जिस अंग में कोई कमी विकार बताया जाए उसमें करण कारक तृतीय विभक्ति होती है। जैसे उदाहरण से समझते हैं, उदाहरण में वह हाथ से हाथ से लंगड़ा है, वह हाथ से लंगड़ा है। तो सरल से देखेंगे कि यहाँ पे थोड़ा सा समझने में आपको ये समझना है कि वह हाथ से लंगड़ा है तो सा हस्तेन सा हस्तेन लुंजा लुंजा अस्ति। ठीक, आपने ऐसा लिख दिया कि सा हस्तेन लुंजा अस्ति। लेकिन अगर लिखा हो, क्या लिखा हो कि वह दोनों हाथ से लंगड़ा है, वह दोनों हाथ से लंगड़ा है, तो क्या करेंगे कि यहाँ पे तो सा ही लिख लेंगे क्योंकि वह है। अब यहाँ एक हाथ से था या फिर दोनों हाथ की बात नहीं हुई थी इसलिए एक हाथ लिख दिया। अब यहाँ पर्टिकुलर दोनों हाथ की बात हो रही है तो क्या करेंगे कि तृतीय व्यक्ति में जो दो वचन का रूप होगा उसको यहाँ लाएंगे। तो हस्तेन का जो हस्तेन तृतीय व्यक्ति एक वचन का है तो तृतीय व्यक्ति दो वचन का रूप लिखेंगे। हस्ताभ्याम हस्ताभ्याम लुंजः लुंजः अस्ति। ठीक, तो इस बात का ध्यान रखना कि एक की बात कर रहे हैं या दोनों की बात कर रहे हैं। जैसे लिखा हुआ है पैर से लंगड़ा है, ठीक है, वह पैर से लंगड़ा है, यहां लिख रहे हैं हम, तो सा पादेन पादेन और लंगड़ा की संस्कृत होती है खंजः खंजः अस्ति, सा पादेन खंजः अस्ति। लेकिन यदि लिखा हो वह दोनों पैरों से लंगड़ा है, क्या लिखा हो वह दोनों पैरों से लंगड़ा है, तो सा, तो तृतीया की दो वचन में शब्द होगा वो लगेंगे पादाभ्याम पादाभ्याम, ठीक है, पादाभ्याम खंजः अस्ति, खंजः अस्ति। ठीक है, तो इस बात का ध्यान रखना है कि अगर बात केवल सिंगल की की जा रही है तो एक वचन मतलब कि एक वचन लिखेंगे, बात दोनों की हो रही है तो दो वचन लिखेंगे। अगला उदाहरण लिखेंगे, जैसे लिखा हो वह सिर से गंजा है, वह सिर से गंजा है, तो सहा सिर का तृतीय सिर एक ही होता है, हमेशा एक ही में आएगा। सिरसा गंजा की संस्कृत खलवाटः, खलवाटः अस्ति। ठीक है, सा सिरसा खलवाटा अस्ति। जैसे लिखा हो वह नेत्र से काना है, वह नेत्र से काना है, सा नेत्रेण, नेत्रेण काळः अस्ति। ठीक है, काळः अस्ति। बात उसी की है, दोनों नेत्र का लिखा हो तो क्या हो जाएगा, सहा सह नेत्राभ्याम नेत्राभ्याम काळः अस्ति। ठीक, यहाँ देख पा रहे हैं आप लोग, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि कब हम द्वितीय व्यक्ति लगाएंगे और कब लगाएंगे प्रथमा व्यक्ति। ठीक है, तो इस तरह से कोई भी शरीर के किसी भी अंग में कोई भी विकार बताया जाएगा तो ये अंग विकारा से तृतीय विभक्ति करण कारक होता है। सूत्र जैसा कि पूछने का तरीका, सूत्र पूछा जा सकता, वाक्य देके किस सूत्र से तृतीय विभक्ति हुई, इससे, या फिर इसमें कौन सी विभक्ति है, तृतीया, कौन सा कारक है, करण कारक है, ठीक है, क्यों है, इनांग विकारा की वजह से। तो कुछ ऐसे प्रश्न आपके पूछे जाते हैं जैसा कि आपको बताया गया है। आगे देखते हैं, अगला इसका सूत्र है, अगला सूत्र है सहयुक्ते, सहयुक्ते, सहयुक्ते प्रधाने, सहयुक्ते प्रधाने। ठीक, चलो सूत्र है सहयुक्ते प्रधाने। तो जैसा कि आप समझ पा रहे हैं कि यहाँ पे एक शब्द है सह। क्या है? सह। सह का मतलब होता है हिंदी में साथ, लेकिन इसी साथ को संस्कृत में और शब्दों से भी जानते हैं। जैसे कि लिखा हो साकम, क्या लिखा हो? साकम, लिखा हो समम, लिखा हो सार्धम। ठीक, सह के लिए ये कोई भी शब्द प्रयोग किए जा सकते हैं। सह के लिए सह भी लिखा हो सकता है, साकम, समम, सार्धम। तो अगर इसकी व्याख्या लिखें तो लिखते हैं कि सह, साकम, समम, सार्धम, इन सब का मतलब होता है साथ। कोष्टक में लिख लेंगे सह, साकम, समम, सार्धम, कोष्टक में साथ के योग में तृतीय विभक्ति करण कारक होती है। ठीक है, करण कारक होता है। सह, साकम, समम, सार्धम, कोष्टक में साथ के योग में तृतीय विभक्ति करण कारक होता है। समझ में आ गया होगा। तो अनुवाद से देखते हैं, वाक्य से देखते हैं।
जैसा कि हम कहें राम श्याम के साथ बाजार जाता है, राम श्याम के साथ बाजार जाता है, तो राम करता है, यहाँ पे राम क्या है, करता है, रामः श्याम के साथ, आपने देखा काकी के किसका चिन्ह है, षष्ठी का, लेकिन सह की वजह से यहाँ पे क्या हो गया, तृतीया विभक्ति, तो हो जाएगा श्यामेन, श्यामेन सह, श्यामेन सह। आप इसमें से कोई शब्द भी लिख सकते हैं, ठीक। सह कहाँ जा रहा, बाजार, बाजार की आपणम, ठीक, गच्छति, क्रिया लिख देंगे। तो इस तरह कोई भी वाक्य होंगे तो आपके सह साकम समम के योग में तृतीया विभक्ति करण कारक कराएंगे, ठीक है। अगला एक वाक्य लिखते हैं कि राम सीता के साथ जाते हैं, राम सीता के साथ जाते, बिल्कुल सरल बोल रहे, तो यहाँ तो आपका वैसा ही लिखा रहता, लेकिन सीता स्त्रीलिंग है तो सीता का स्त्रीलिंग मतलब स्त्रीलिंग का तृतीया करते, क्या करते, सीतया सह, और आपका वैसा ही लिखा रहता आपणम गच्छति। जो वाक्य शब्द होंगे वही लिख देंगे। अगर स्त्रीलिंग है तो स्त्रीलिंग का रूप कैसे चलता है ये पता होना चाहिए, पुल्लिंग का रूप कैसे चलता है ये पता होना चाहिए। तो आपको रूप भी पढ़ाए जाएंगे। यहाँ पे अभी आपको थोड़ा थोड़ा बताया जा रहा है। तो आपने देखा सह साकम समम सार्धम के योग में तृतीय विभक्ति करण कारक होता है, ठीक है। सह साकम समम सार्धम के योग में तृतीय विभक्ति करण कारक होता है। तो आप देख पा रहे कि किस सूत्र से या फिर किस सूत्र से कौन होते हैं, कौन के कितने सूत्र हैं आदि कई प्रश्न बनते हैं। तो आज टाइम काफी हो चुका है, तो यहाँ उम्मीद है कि आपको कारक बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। यदि आपको अच्छे से समझ में आए हैं तो लाइक करना बनता है और वीडियो को शेयर करें, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फायदा दिलाएं। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं और मिलते हैं अगले लेक्चर में, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमः संस्कृताय, सबको जय हिंद, जय भारत। हाँ।